देखे बीते 15 साल से अपनी पत्नी से अलग रहे रहे जमु कश्मीत के पूर्वुख्य मंत्री उमर अब्दुल्ला की तलाक या चुका से ये जो पूरा मावला है वो और आगे बढ़ गया है इस मावले में उमर अब्दुला की अर्शी पर सुप्रीम कोट ने उनकी पत्नी पायल अब्दुला को नोटिस जारी किया है दरसल तलाक मावले में उमर अब्दुला ने दिले हाई कोट के फैसले को सुप्रीम कोट पे चुनौती दी असल में कुरूरता के आधार पर अलग रह रही पत्नी पायल अब्दुल्ला से तलाक मांगने वाले उमर की याचिका को दिली हाई कोट ने खारिच कर दिया था उस वक्त कोट ने क्या फैसला सुनाया था ये भी आपको बताते हैं पारिवारिक अदालत में पाया था कि अब्दुल्ला द्वारा पायल अब्दुल्ला के खिलाफ खुरूरता के आरोप अस्पेश्ट थे पीत ने कहा कि पायल अब्दुल्ला शाररिक और मालसिक रूरता के किसी भी कृत्ते को साबित करने में नाकाब रहे उमर अब्दुल्ला और पायल अब्दुला की 1 सितंबर 1994 को शादी हुई लेकिन आपसे विवाद के चलते वो 2009 से अलग रह रहे थे और उनके दो बेटे हैं उमर अब्दुला की तरफ से पेश हुए वकील कपिल सिबल ने अदालत को बताया कि दमपती की शादी खत्म हो चुकी है क्योंकि वो पिछले 15 सालों से अलग अलग रह रहे हैं उन्होंने सविधान के अनुचेद 142 के तहट शीश अदालत से हस्तक्षेप करने का नुरूद किया जिसका इस्तेमाल पहले भी शादी को खत्म करने के लिए किया जाता रहा है रिपोर्ट्स की माने तो उमर अब्दुला ने अपनी अर्जी में पायल से तलाकी मांग की है उमर की और से सुप्रीम कोर्ट में पेश वरिष्ट वकील कपिल सिबल ने कोर्ट को बताया कि बीते 15 सालों से ये जो शादी है वो मृत्त प्राय हो चुकी है सिबल की दलीले सुनने के बार जिस्टिस सुधानशू धुलिया और जिस्टिस अशानुदीन अमानुला ने और उनकी पीट ने पायल को नोटिस जारी किया इससे पहले 2023 में जस्टिस संजीव सचुदेवा और विकास महाजन की पीट ने 2016 के पारिवारिक में आयाले के आदेश को बरकरार रखा था अब्दुल्ला ने पत्नी से लग होने के लिए 30 अगस 2016 को पारिवारिक अदालत में अरजी लगाई थी हाई कोट ने अपने एक अन्य आदेश में पायल को मिलने वाला मासिक गुजारा भत्ता बढ़ा दिया जस्टिस सुब्रमणिय प्रसाद ने पायल को 1,50,000 रुपे महिने और उनके दोनों बच्चों को 60,000 रुपे का गुजारा भत्ता देने का आदेश दिया